तो यार welcome to another episode of Nerdy News. और हर बार की तरह इस बार भी कई सारे ऑसम अपडेट्स हैं। कहीं पे बहुत सैड न्यूज है और कहीं पे जॉश वीडन आग में घी डालने का काम कर रहे हैं, और फिर वुल्वरीन एंड Willem Dafoe का जोकर तो है ही। तो एज ऑलवेज कुछ मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। तो चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मून नाइट से, क्योंकि पिछले ही वीक मून नाइट का ट्रेलर भी आया जिसने बहुत सारे नए रिकॉर्ड सेट कर दिए हैं। सबसे मेजर रिकॉर्ड ये रहा कि विद इन 24 आवर्स इसके टोटल 75 मिलियन व्यूज हो गए। और फिर यही नहीं, डिज्नी प्लस शो के सारे ट्रेलर में मोस्ट लाइक ट्रेलर ये बन चुका है, मतलब इतनी जल्दी ही। अभी मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ तो इसके लाइक 1 मिलियन क्रॉस कर चुके हैं, जबकि अभी तक किसी भी एमसीयू के डिज्नी प्लस शो का 1 मिलियन लाइक पहुंचा भी नहीं था। और हाँ, ट्रेलर के साथ ही ये ऑफिशियल फर्स्ट पोस्टर भी रिलीज कर दिया गया था। और हाँ, एक मर्चेंडाइज से ये फर्स्ट ऑफिशियल प्रोमो आर्ट भी सामने आया है। पर हाँ, इसी के साथ मून नाइट से रिलेटेड एक सैड न्यूज भी है। एक्टर गैस्पार्ड यूलियल, जो कि मून नाइट की सीरीज में मिडनाइट मैन का कैरेक्टर प्ले कर रहे थे, ट्रेलर के नेक्स्ट डे ही एक स्की एक्सीडेंट में उनकी डेथ हो गई। तो हाँ, वो अब हमारे बीच नहीं रहे। May his soul rest in peace. चलो वापस से आते हैं डीसी के कंट्रोवर्सी पे। तो आप सबको जस्टिस लीग और जॉश वीडन वाली कंट्रोवर्सी तो पता होगी ही कि सारी एक्टर्स ने जॉश वीडन को ब्लेम किया था, वार्नर ब्रदर्स को ब्लेम किया था टॉक्सिक वर्क कल्चर के लिए। गैल गडोट ने यहाँ तक बोला था कि जॉश वीडन ने उन्हें धमकी दी थी सेट पे कि अगर वो उनके हिसाब से काम नहीं करेंगी तो वो उनका करियर बर्बाद कर देंगे। तो इसी पे अब जाकर जॉश वीडन ने कोई स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने ये बोला कि वो कभी भी किसी को कोई भी वर्बली अब्यूज नहीं किए हैं, कोई भी धमकी नहीं दिए हैं। उनका कहना है कि गैल गडोट की फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश नहीं है, तो वो जो भी उनसे कहते हैं तो वो अच्छे से समझ नहीं पाती हैं। मतलब यार मैं तो यही कहूंगा कि हम गधे हैं, जो कहोगे हम लोग मान लेंगे, लेकिन let's see क्या होता है। और देखो, सिर्फ यही नहीं, उन्होंने रे फिशर के स्टेटमेंट पे भी कमेंट किया है। रे फिशर का तो पूरा कंट्रोवर्सी आपको पता होगा ही, और जस्टिस लीग से उनके मैक्सिमम सीन को कट भी कर दिया गया था, जिसपे जॉश वीडन ने सीधा सीधा बोल दिया है कि उनके सीन इसलिए कट किए गए थे क्योंकि रे फिशर एक बहुत ही बेकार एक्टर हैं और उनके बैड परफॉर्मेंस के चलते उनके सारे सीन को कट कर दिया गया था। मतलब यार अब जैक स्नाइडर की जस्टिस लीग भी तो रिलीज हो चुकी है और सबने रे फिशर के परफॉर्मेंस को देखा भी है। तो यार मुझे सच में नहीं पता कि जॉश वीडन किस एंगल से बोल रहे हैं कि उनकी परफॉर्मेंस इतनी बुरी थी कि उनके सीन को ही कट करना पड़ा। इसलिए आगे हम लोग बढ़ जाते हैं स्पाइडरमैन नो वे होम पे। तो स्पाइडरमैन नो वे होम का अब जाकर एक और नया पोस्टर रिलीज किया गया है। मतलब सोच रहे हो कि जब सब डिमांड कर रहे थे इनको कुछ नहीं रिलीज करना था, और अब ये लोग 2 महीने बाद पोस्टर रिलीज कर रहे हैं। सस्ते नशे भाई, सस्ते नशे। फिर हाँ, इस मूवी से और भी कई सारे नए कॉन्सेप्ट आर्ट रिलीज किए गए हैं, मैं जल्दी जल्दी दिखा दे रहा हूँ, आप लोग चाहो तो रोक कर देख लेना। Then आपको पता ही होगा कि नो वे होम के बाद ही सब टोबी मैगवायर के स्पाइडरमैन 4 का भी डिमांड कर रहे हैं। और यार इसी पे एक स्कैम भी चल रहा है। सैम रैमी के one of the best friend Bruce Campbell ने ये फोटो शेयर किया था, जहां उनके पास एक मैसेज आया था, बेसिकली एक स्कैम मैसेज था जिसमें वो डिमांड कर रहे थे $1500 की। और यार सब तो ठीक है, इस मैसेज में टोबी मैगवायर को टोनी मैगवायर लिखा है, तो भाई ये लोग स्कैमर भी सस्ते नशे में हैं। फिर हाँ, स्पाइडरमैन और एमसीयू से ही रिलेटेड एक र्यूमर रिसेंटली आया था। र्यूमर के अकॉर्डिंग विल स्मिथ के बेटे जेडन स्मिथ को एमसीयू में कोई रोल ऑफर किया गया है, जिसके बाद फैंस गेस करने लगे कि ये रोल miles morales का हो सकता है। अब देखो, था तो ये बस एक र्यूमर ही जिसको कोई मान भी नहीं रहा था, लेकिन इस र्यूमर के आने के कुछ दिन बाद ही जेडन स्मिथ ने अपने ट्विटर पे ये फोटो शेयर किया। तो हाँ, आप समझ ही सकते हो। लेकिन हाँ, मैं फिर से बता दूं कि ये ऑफिशियली कंफर्म नहीं है। जेडन स्मिथ ये मस्ती में भी पोस्ट कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने पहली बार नहीं किया है। चलो आगे आ जाते हैं छोटे मगर मेजर अपडेट्स पे, जहां सबसे पहले हॉकाई के डिलीटेड सीन्स। तो सबसे पहले हम लोग एक डिलीटेड सीन में क्लिंट बार्टन के बचपन का शॉट भी देखने वाले थे, मतलब हमें केट बिशॉप की ओरिजिन के साथ क्लिंट की भी प्रॉपर ओरिजिन देखने को मिलने वाली थी। Then एक सीक्वेंस में यंग माया लोपेज और किंगपिन का भी इंटरेक्शन वाला शॉट था और इसे भी डिलीट कर दिया गया। और फिर Guardians of the Galaxy volume 3 की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है, ये तो आपको पता होगा ही। और इसके सेट से जोई सैल्डाना ने अपने गमोरा के लुक में ये सेल्फी शेयर किया। फिर सीक्रेट इन्वेजन को लेकर एक माइनर अपडेट है कि अभी इस सीरीज की शूटिंग रशिया में चल रही है। सेट से इसके कुछ वीडियोस आए हैं, लेकिन वो इतने बेकार क्वालिटी के हैं तो शेयर करने का कोई पॉइंट नहीं है। फिर हाँ, मार्वल का एक और एनिमेटेड शो हिट मंकी इसी वेडनेसडे जनवरी 26 से स्ट्रीम होने वाला है। यार मैं तो इस शो को फॉलो नहीं करने वाला, लेकिन आप लोग इंटरेस्टेड हो तो फॉलो कर लेना। Then Marvel Japan के ऑफिशियल साइट ने 2022 में अपकमिंग मूवीज एंड शोज के डेट को कंफर्म किया है, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख ही रहे हो। इनिशियली इस लिस्ट में सीक्रेट इन्वेजन और what if का सीजन 2 भी था, बट उसे अभी के लिए रिमूव कर दिया गया है। फिर अगर पीस मेकर पे आए तो जेम्स गन ने कंफर्म किया है कि पीस मेकर में जितने भी कैरेक्टर्स दिखे हैं वो इन फ्यूचर ऑफ डीसीयू भी दिखेंगे, मतलब डीसीयू के मूवीज में भी दिखेंगे। और हाँ यार, बहुत लोग बोल रहे हैं कि पीस मेकर का रिव्यू कर दो, इसके बारे में कोई क्यों बात नहीं कर रहा है, तो शायद मैक्सिमम लोग भाई पायरेसी करके देख लिए हो, क्योंकि ये सीरीज इंडिया में रिलीज हुई ही नहीं है और जब तक ऑफिशियली इंडिया में रिलीज नहीं होगी मैं रिव्यू कर नहीं सकता हूँ। आगे अगर सोनी के स्पिन ऑफ मूवीज पे आए तो क्रेवन द हंटर का जो स्पिन ऑफ मूवी है उसकी शूटिंग नेक्स्ट मंथ से ही यूके में स्टार्ट होगी। Then ऐसे भी रिपोर्ट्स हैं कि मैडम वेब की भी जो मूवी है उसका भी प्रोडक्शन इसी साल स्टार्ट होगा, पर हाँ दोनों की ही रिपोर्ट्स हैं, ऑफिशियली कंफर्मेशन सोनी ने नहीं किया है। Then एक छोटा सा रूमर है पूरे एमसीयू से, जहां रूमर्स के अकॉर्डिंग वैल्करी की कैरेक्टर और कैप्टन मार्वल की कैरेक्टर एक रोमांटिक रिलेशनशिप में रहेंगे। तो हाँ, इस पे आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट में जरूर बताना। चलो अब आ जाते हैं बैट गर्ल और बैटमैन पे। सबसे पहले अगर बैट गर्ल की बात करें तो इसके सेट से बैट गर्ल के कुछ क्लियर लुक हमें देखने को मिले हैं। इसी के साथ अगर आगे बैटमैन पे बढ़े तो इसका ऑफिशियल रन टाइम रिवील कर दिया गया है। तो ये movie total 2 hours and 56 minutes की होने वाली है, मतलब यार लगभग 3 घंटे की। तो हाँ, ये एक बड़ी मूवी होगी। साथ ही इसके कुछ ऑफिशियल पोस्टर्स भी रिलीज किए गए हैं जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हो। फिर इस मूवी के एक कास्टिंग से थोड़ा सा हिंट मिला है, जहां ल्यूक रॉबर्ट्स ने इंस्टाग्राम पे एक साल पहले ही ये फोटो शेयर किया था और इससे सब ये गेस कर रहे हैं कि ल्यूक रॉबर्ट्स ही मूवी में थॉमस when का रोल प्ले कर सकते हैं। चलो अब आ जाते हैं मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस पे, क्योंकि मैं श्योर हूँ सब इसी का वेट कर रहे होंगे। तो सबसे पहले तो इस मूवी से कॉन्सेप्ट आर्ट आया, ये कॉन्सेप्ट आर्ट स्कारलेट विच का, then गार्गेंटोस का ये प्रोमो आर्ट। लेकिन सबसे मेजर रहा ह्यू जैकमैन का वुल्वरीन। तो एक फैन ने जब उनसे पूछा कि वुल्वरीन के रोल में क्या वो डॉक्टर स्ट्रेंज में दिखेंगे, जिसपे उनका कुछ ऐसा रिएक्शन था।
Wolverine?
In Doctor Strange?
Wolverine?
Wolverine?
Yeah, that's me.
Yeah?
Was me. See you guys.
अब देखो इस रिएक्शन से 10 लोग 10 अलग कंक्लूजन निकालेंगे, बट मुझे यहाँ ऑनेस्टली लगता है कि उन्होंने प्रॉपरली सुना ही नहीं। बट let's see क्या होता है, अगर वो मूवी में दिख गए यार तो मजा ही मजा है। एंड फाइनली आते हैं Willem डेफो के जोकर पे। तो Willem डेफो को जोकर के रोल में फैंस बहुत सालों से देखना चाहते हैं। समझो कि हीथ लेजर के बाद फैंस सिर्फ Willem डेफो को ही जोकर के रोल में देखना चाहते हैं। तो इसी पे रिएक्ट करते हुए Willem डेफो ने बोला कि वो भी ये रोल प्ले करने में इंटरेस्टेड हैं। इस पर उन्होंने एक स्टोरी का आइडिया भी दिया जो कि मुझे लगता है कि वार्नर ब्रदर्स को कंसीडर करना चाहिए। उन्होंने बोला कि वो जोकर की इम्पोस्टर का रोल प्ले करना चाहते हैं वॉकिन फिनिक्स के साथ, मतलब कि एक ऐसा कैरेक्टर जो कि नकली जोकर होने का रोल प्ले करेगा। और भाई सच में मुझे इस स्टोरी में बहुत ज्यादा पोटेंशियल लगता है। जस्ट इमेजिन कि वॉकिन फिनिक्स के जोकर को कैसा फील होगा जब कोई उसका नाम यूज करके बड़े बड़े कांड करेगा। सच कहूं तो इस स्टोरी में थोड़ा सा वाइब मुझे मिन्नल मुरली वाला लगा, इफ आपने वो मूवी देखी है तो। तो यार ये थे इस वीक के अपडेट्स। होप सो कि आप पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होंगे। इफ हाँ तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड ऑब्वियसली ऐसी और भी ऑसम कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। मून नाइट की कॉमिक बुक ओरिजिन जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड डेयरडेविल का शो कैसे देखना चाहिए, किस ऑर्डर में देखना चाहिए, स्पेशली नो वे होम के बाद, वो जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.